Hello everyone and अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Mehwish dua products review. तो कैसे आप सब लोग? I hope सब ठीक होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच पाए। So let's begin with the video. So guys, आज की वीडियो में आप लोगों को अपनी बहुत सी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन मिलने वाले हैं सिर्फ एक ही बॉटल में। जी हाँ, जिन लोगों को अपनी sensitive skin से प्रॉब्लम है उनका सॉल्यूशन भी आज इस वीडियो में है। जिनको dry skin का प्रॉब्लम है उनका भी सॉल्यूशन है और इचिंग, एलर्जी सब कुछ एक ही बॉटल में आपको मिलने वाला है। मैं आप लोगों के साथ आज की इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ QV का स्किन लोशन या फिर moisturiser. ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन moisturiser है स्किन के लिए और किस स्किन के लिए है, किस के लिए नहीं है, कैसे ये वर्क करता है और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी आज की वीडियो में। गाइज़, ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन स्किन लोशन है, आपको इसे ज़रूर ट्राई करना चाहिए। जिन लोगों की dry skin है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। जिनकी स्किन पर एलर्जी है या जिनकी स्किन सेंसिटिव है वो तो इसे ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि आपको जो है इसका बहुत ज़्यादा डिफरेंस मिलने वाला है इसे यूज़ करने के बाद। तो आज की वीडियो को आपको जो है लास्ट तक ज़रूर देखना है क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो गाइज़, ये रही QV की स्किन लोशन या फिर आप कह सकते हैं स्किन moisturiser. तो इसकी क्वांटिटी की बात करें तो आपको एक बोतल में 500 ml मिलता है। आप डिफरेंट डिफरेंट साइज़ से लेंगे तो डिफरेंट ml आपको बॉटल्स में मिलेंगे। बेहतरीन अमेजिंग क्वांटिटी है और आप जो है इजीली इसे वन टू फोर या थ्री या फाइव मंथ्स जो है इजीली यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। आपको हर स्किन का सॉल्यूशन एक बॉटल में मिलेगा। लाइक डिफरेंट डिफरेंट स्किन पे कोई प्रॉब्लम्स होती हैं, एलर्जी, इचिंग, ड्राइनेस, सेंसिटिव, तो सब का सॉल्यूशन इस एक ही बॉटल में है। और ये जो इसके अंदर सॉफ्ट वाइट पैराफिन है वो सिर्फ फाइव परसेंट है। ये आपकी स्किन को जो है रीप्लेनिश कर देता है और आपको, आप जब इसे यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन को healthy look देगा, आपकी स्किन को सॉफ्ट बना देगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना देगा। तो अब अगर हम इसकी बात करें तो जो इसकी सबसे अच्छी बात है वो ये है कि ये बिल्कुल fragrance free है। जी हाँ, इसके अंदर किसी भी टाइप की हार्श खुशबू नहीं है या केमिकल खुशबू नहीं है। जिन लोगों को केमिकल खुशबू अच्छी नहीं लगती है उन लोगों के लिए बेहतरीन है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बिल्कुल भी इसके अंदर कोई टाइप की केमिकली खुशबू फ्रेगनेंस नहीं है, बिल्कुल fragrance free है। आप इजीली जो है इसे यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात, ये color free है, इसके अंदर किसी टाइप का कलर यूज़ नहीं किया है। जो कलर्स हम यूज़ करते हैं लोशंस में एडिट किए जाते हैं जिनकी वजह से लोशंस जो है हमारी स्किन को हार्श कर सकते हैं मॉइस्चराइज़र्स, तो ये बिल्कुल कलर फ्री है, तो आप इसीलिए इसे यूज़ करें। इसके अंदर पीएच को जो है इक्वली बैलेंस्ड किया गया है, जिसकी वजह से ये आपकी स्किन को जो है आ, अच्छा ग्लो लुक देते हैं। पीएच को बिल्कुल इक्वली बैलेंस्ड रखा गया है। दूसरी बात, ये Dermatologically tested है, तो आप इसे आराम से भी यूज़ करें। इस बात के बाद तो ये हर कोई ही इसे यूज़ कर सकता है क्योंकि इसे डर्माटोलॉजिस्ट ने टेस्ट किया है, जो कि सबसे अच्छी बात है लोशन के लिए। फिर दूसरी बात के जो है इसके अंदर lanolin जो फ्री है, ये lanolin free है, तो इसके अंदर किसी भी टाइप का जो है lanolin नहीं है। Then it is propylene glycol free. तो आप लोगों को मैंने बता दिया है कि इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें नहीं हैं जो हमारी स्किन के लिए हार्श पहुंचा सकती हैं। तो आप लोगों को तो है अब इसे यूज़ करना ही पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको जो बताई हैं बातें वो हर moisturiser के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। इन चीज़ों इनका जो है moisturiser में होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वही फिर आपकी स्किन पर जो है इफ़ेक्ट नहीं करेंगे। दूसरी बात, ये हर स्किन के लिए अवेलेबल है, all skin type, suitable for all skin type. हर skin type जिसकी डिफरेंट डिफरेंट स्किन्स है वो इसे यूज़ कर सकता है। Then it is included with sensitive skin. जिनकी sensitive skin है उनको डिफरेंट moisturiser जो है सूट नहीं करते, लेकिन ये आपको ईजिली सूट कर जाएगा। इसे ट्राई करें, you will feel that it's amazing, और आप दोबारा भी इसे ही ट्राई करना चाहेंगी क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा amazing lotion या moisturiser है। तो अब इसकी जो है मैं आपको बेनिफिट की बात की आ, करूँ तो ये जो स्किन लोशन है ये बहुत ही सूदिंग है, लाइट moisturiser है। ये आपको चिप चिप किसी भी टाइप का ऑयली नहीं आपकी स्किन पे ऑयल ऑयल प्रोवाइड करेगा। बेटर रिजल्ट्स के लिए आपको इसे एवरीडे यूज़ करना होगा। आप सारे नॉर्मल मॉइस्चराइज़र्स को रिमूव कर दें अपने को और इसे उनकी जगह रिप्लेस कर लें। आप जैसे नॉर्मल moisturiser पूरे दिन के लिए यूज़ करते हैं वैसे इसे ही यूज़ करें। नॉर्मल जैसे आप moisturiser यूज़ करते हैं बिल्कुल वैसे, कोई ख़ास तरीका नहीं है। और ये आपकी स्किन जो dry skin वाले हैं उनके लिए तो भाई बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है लोशंस को, मॉइस्चराइज़र्स को चूज़ करना। वो जो है इससे इस पर पूरा बिलीव करके इस moisturiser को ट्राई करें। It's amazing for dry skin, for sensitive skin. अब तो जो है आपको इसे ट्राई करना ही पड़ेगा। और अगर आपकी स्किन पर इचिंग है, ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन चीज़ है। इसमें itching skin वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं, जिनकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ख़ारिश होती है या रेडनेस हो जाता है या फ्लेकिंग हो जाता है, वो इस moisturiser को भी यूज़ कर सकते हैं। उनकी स्किन जो है क्लियर हो जाएगी, इचिंग उनकी स्किन से हट जाएगी, फ्लेकिंग भी उनकी स्किन पर नहीं होगी अगर आपकी स्किन जो है ड्राई कंडीशन में है तो।
फिर इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं इसके हिसाब से, बिल्कुल अमेजिंग इंग्रेडिएंट्स है और हर इंग्रेडिएंट का अपना ही अलग बेनिफिट है। तो अब जो है मैं आपको पीछे की तरफ से भी ये दिखा देती हूँ। ये रही इसकी बैक साइड जिसके ऊपर इसके बेनिफिट्स वगैरह सब कुछ इन्होंने जो है इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है। बाय द वे ये मेड इन ऑस्ट्रेलिया का प्रोडक्ट है। इसकी जो मैन्युफैक्चर्ड एड्रेस है वो सब यहाँ पर है और इसकी यहाँ पर एक इन्होंने जो है लिंक भी मेंशन किया हुआ है। एक्सपायरी डेट भी आपको इस पर मिल जाता है, नेट वेट भी आपको इजीली इसके ऊपर मिल जाता है। और यहाँ पर इन्होंने अरबिक लैंग्वेज में भी मेंशन किया है कि आपको जो है इजीली आप इसे पढ़ पाएँ, आपको कोई भी डिफ़िकल्टी ना हो। सो, इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स हैं जैसे एक्वा वाटर, ग्लिसरीन, ग्लिसरीन है इसके अंदर और इसके अंदर पेट्रोलेटम है, इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा डिफरेंट बेनिफिट वाले इंग्रेडिएंट्स है जैसे कि फोलियाक्रिलिक एसिड है इसके अंदर, इसके अंदर फ्रोलीपैराबिन है और भी बहुत ज़्यादा इसके अंदर जो है बेनिफिट वाले इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। Dry skin, sensitive skin, allergic skin, itching वाली स्किन सब इसे यूज़ कर सकते हैं। और अप्लाई करने का तरीका भी जो है इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है इन्होंने, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो कि इसे अप्लाई कैसे करना है। इसका थोड़ा इन्होंने इंस्ट्रक्शंस जो है यहाँ पर मेंशन डायरेक्शंस किए हुए हैं कि आपको जो है उन एरियाज़ पे इसे अप्लाई करना है जहाँ पर आपको एलर्जी है या फिर फ्लेकिंग है या इचनेस है, कोई भी मसला है आपको स्किन पर जिस पार्ट पर, वहाँ पर आपको इसे अप्लाई करना है। अगर आप शावर ले रहे हैं, बाथ ले रहे हैं या शेव कर रहे हैं तो आपको जो है उसके बाद moisturiser को अप्लाई करना है। यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है। और आपको जो है एक्सपोज करना है टू हार्श क्लाइमेट कंडीशंस और आपको इसे नाइट में यूज़ करना है, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और इन्होंने यहाँ पर बताया कि आपको जो है सोप को अवॉइड करना है, साबुन इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि वो शायद आपकी sensitive skin को इरिटेट कर सकता है। क्वेश्चन भी यहाँ पर इन्होंने जो है मेंशन किया है कि आपको इसे आइज़ पर जो है नहीं लगाना और बस ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए ही है। और स्टोर आपको इसे थर्टी डिग्री बिलो थर्टी डिग्री आपको जो है इस लोशन, इस moisturiser को जो है स्टोर करना है। तो गाइज़ मैंने आपको सारे बेनिफिट्स, इंग्रेडिएंट्स सब इसके बारे में बता दिए हैं। I am telling you that you have to try this moisturiser, it's amazing for all skin type. Her skin का मसला जब आपको एक ही बॉटल में मिल रहा है तो क्यों आप अलग-अलग बॉटल्स को बाय करें। एक बॉटल आपको बस ये लेना है moisturiser का कंटेनर और आपके सारे मसले सॉल्व हो जाएंगे बस ये एक ही moisturiser से। तो you have to try this, it is available online भी अवेलेबल है या फिर आप अगर वहाँ पर जाएंगे medical stores में तो वहाँ पर भी आपको जो है इजीली अवेलेबल है ये moisturiser.
So guys it's all about today's my video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मेक श्योर कि आप इसे थम्स अप देते हुए जाएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जब भी जब भी अपनी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए मेरे वीडियो का। कमेंट्स में बताएं वीडियो कैसी थी, किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, और जो है इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाके जो है इंस्टा और फेसबुक दोनों पे आप मुझे फॉलो कर लें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है ऐड किया हुआ है। तो मैं मिलती हूँ आप लोगों को अप, अब अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।